सब ने इंक्लूडिंग ए टू जेड सबने, किसी ने भी कभी अरुण को स्पेस नहीं दिया, कभी नहीं कहा कि तू हमारे साथ आकर के बैठ। बहुत बुरा लगेगा कि मेरे बारे में इतना गंदा गंदा मेरा पति बोल रहा है, बट आपने फिर भी कवर अप करके बोला। कोई भी अगर उसको छेड़ रहा है, फिर चाहे उसका पक्का रिश्ता है, सगा रिश्ता है, कैसा भी रिश्ता है, गेम को वो प्रायोरिटी देगा और बाकी सब लोगों को हटा देगा। ये है अभिषेक कुमार।
दोस्तों, बिग बॉस के लेटेस्ट episode में घर वालों की पूरी journey दिखाई गई, जिसमें अरुण, अभिषेक और अंकिता की journey दिखाई गई। मुनावर और मन्नारा की journey अगले episode में दिखाई जाएगी। इस journey को देखकर घर वाले काफी इमोशनल होते हुए दिखे। इनकी journey पर अब Manu Punjabi का रिएक्शन सामने आया है। उन्होंने अभिषेक, अरुण और अंकिता के बारे में बात की। सबसे पहले मनु ने अरुण की journey पर बात की। मनु ने कहा कि कैसे अरुण भाई को सब घर वालों ने लेफ्ट आउट कर दिया था, कोई भी उनसे बात करने को तैयार नहीं था, फिर भी अरुण भाई ने टॉप फाइव में अपनी जगह बना ली, वह डिजर्व करते हैं। आगे मनु ने क्या कहा आप खुद देख लीजिए।
episode में दो बार मुझे रोना आया, स्पेशली अरुण महाशेट्टी। बंदा है तू यार, मैं कल भी कह रहा था, मैं आज भी कह रहा हूं कि जो पेशेंस तेरे अंदर था वो किसी के अंदर भी नहीं था। अरुण का कंटिन्यू तहलका के साथ रहना, तहलका और उसकी journey को देखकर कैसा लग रहा था, बड़े मियां छोटे मियां वाली एब्सोल्युटली journey दिखाई थी। उसके जाने के बाद सब लोगों ने कंप्लीटली लेफ्ट आउट सा छोड़ रखा था अरुण को। कभी अरुण को इन लोगों ने, चाहे टीवी वालों ने, चाहे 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 आ, किसी ने भी, मतलब सब ने इंक्लूडिंग ए टू जेड सब ने, किसी ने भी कभी अरुण को स्पेस नहीं दिया, कभी नहीं कहा कि तू हमारे साथ आकर के बैठ। उस लेफ्ट आउट से इंसान ने अपने आप को इतना ज्यादा जबरदस्त तरीके से स्ट्रांग बना के रखा और लगातार वो गेम के अंदर रहा, बिना रुके बिना थके। वो सोता रहा, वो लेफ्ट आउट रहा, वो अकेले में बैठा, लोगों ने उससे बात नहीं की। मैं आपको सच बता रहा हूं कि मुझे पक्का पता है अरुण कभी ना कभी अपने किसी इंटरव्यू में जरूर कहेगा कि उसने बहुत लेफ्ट आउट महसूस किया। एक इंस्पिरेशन है अरुण आपके सामने कि जिंदगी आपको पूछ नहीं रही है, आपको वैल्यू नहीं दे रही है, आपको लोग लोग भाव नहीं दे रहे हैं, आपकी क्वालिटी, आपके पेशेंस को समझ नहीं रहे। पर अरुण से आप सीख सकते हो कि आप रुके रहो, खड़े रहो। और the way उसने जिस तरह से अपनी बेटी को लक्ष्मी बोल के पैर छुए थे, Arun I love you man. मैं एक बार और कहना चाहता हूं कि जिस तरीके का तू, you are the luckiest person man. अगर किसी एक गार्जियन का हाथ चला भी गया है ना, तो एब्सोल्युटली तुम्हारी बेटी के रूप में वो गार्जियन तुम्हारी जिंदगी के अंदर पलट के आया है। और your journey is fantastic, fantastic, I must say, मजा आ गया मुझे। ब्यूटीफुल आदमी है भाई अरुण तू, और कोई शक नहीं है कि अगर तुम टॉप फाइव में खड़े हो तो तुम डिजर्व करते हो खड़े होने।
इसके बाद मनु ने अभिषेक की journey के बारे में बात की। मनु, मनु ने कहा कि भले ही लोगों ने कहा कि अभिषेक किसी और एक्स contestant की कॉपी कर रहा है, लेकिन आपने जो सबका मिक्स करके खुद को एक पावरफुल इंसान बनाया वो काबिले तारीफ है। साथ ही मनु ने यह भी कहा कि अभिषेक ही एक ऐसा contestant है जिसकी journey में इमोशन, लव, रोमांस, फाइट सब कुछ था। वो अपने दोस्तों से भी लड़ा और प्यार से भी, लेकिन इसके बाद वह शॉर्ट करने भी खुद ही गया। आगे आप खुद देख लीजिए।
मतलब आप ये देखो कि अभिषेक की journey के अंदर romance, action, drama, suspense, betrayal, aggression, friendship, लड़ाइयां, प्यार, धोखा, उसकी गेम के लिए ललक, कितनी सारी चीजें थी। एक कंप्लीट पैकेज, एक डार्क साइड हीरो से लेकर के एक पॉजिटिव हीरो तक का सफर। लड़की मिल गई तो बस अब मुझे चाहिए, लड़की नहीं मिली तो मैं छीन लूंगा दुनिया से, मुझे चाहिए। लोग अगर कह रहे हैं कि तू किसी की रिप्लिका है, कॉपी बन रहा था, तू किसी की कॉपी मार रहा था, एक दो तीन चार पांच छह मैं ऐसा ही हूं, तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तूने उन सब लोगों का मिक्सचर करके जो अपने आप को बनाया है ना भाई, इमोशन का भंडार है तू। पता है एक रियल पर्सनैलिटी क्या होती है? जब रोना आ रहा है तब रोना आ रहा है, जब हंसी आ रही है तब हंसी आ रही है, जब कोई लड़की अच्छी लग रही है तो अच्छी लग रही है, जब कोई बुरी लग रही है तो बुरी लग रही है। यही तो ह्यूमन इमोशंस होते हैं कि जो छलक जाते हैं, जो सामने आते हैं और कह देता है आदमी। इस मुंह पर कंट्रोल रखकर ढंग से चलने वाले शाणे कहलाते हैं। और Abhishek की हर गाली पर बार तालियां बजती हुई दिख रही थी। तो सलमान सर का यह कहना कि बार तालियां बज रही थी जब उसने हाथ उठाया था, Abhishek के साथ बहुत गलत भी हुआ भाई। मेंटल लौंडा, मतलब मैं बता रहा हूं ना, लव, इमोशन, एक ट्रेजेडी, एक एक हीरो की एक कहानी में आप क्या देखते हो? He was a negative, bloody negative. जिस तरीके से वो रो रो करके घर में घूम रहा है सीजन 17 में, इतना वोकलर आदमी, इतना अपफ्रंट आदमी, इतना अपनी बातों को सामने रखने वाला आदमी कि कोई भी अगर उसको छेड़ रहा है, फिर चाहे उसका पक्का रिश्ता है, सगा रिश्ता है, कैसा भी रिश्ता है, गेम को वो प्रायोरिटी देगा और बाकी सब लोगों को हटा देगा। ये है Abhishek Kumar.
इसके बाद मनु ने अंकिता की journey पर बोला। मनु ने कहा कि अंकिता हमेशा ही सबसे दोस्ती करने के लिए आगे बढ़ी। अंकिता ने सबको फेवर किया, लेकिन रिटर्न में सबने उसको धोखा दिया। विक्की ने भी उसको इतना गलत बोला, लेकिन उसने अपना रिश्ता बनाए रखा। मनु ने कहा कि अंकिता ने मां की तरह सबका ख्याल रखा। आगे मनु ने क्या कहा आप खुद देख लीजिए।
वो अपने हस्बैंड के पीछे तो पागलों की तरह बार बार खड़ी रही, गेट पर उसका वेट करती रही। वो नहीं टिपिकल वाइफ्स गेट पे खड़ी होकर अपने पति को बुला रही होती है, मम्मी अपने बच्चों को बुला रही है, अंदर चल बहुत देर हो गई, अब चल अंदर रात हो गई। वो उसका पीछे जाना, उसकी सास का उसको गलत बोलना। हालांकि इस पूरी journey में उन्होंने विक्की को कहीं ना कहीं नेगेटिव पोर्ट्रे किया, बट विक्की ने भी बहुत ज्यादा अंकिता को गलत गलत वर्ड्स बोले। बट अंकिता, आपकी journey को देख करके भी लगता है कि आप बहुत सोलफुल औरत हैं, आपको बहुत प्यार चाहिए, आप बहुत गिविंग हैं, आप बहुत सारा प्यार दुनिया को दे भी सकती हैं, आप अपने फ्रेंड्स को डेफिनेटली बहुत प्यार देती होंगी, आप रिश्तों को लेकर के बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत क्लियरली दिखता है कि अंकिता जी आप एक, मतलब ठीक है, आपकी सास ने जो भी बोला मैं उसको बिल्कुल भी गलत नहीं मानता, वो उनका प्यार है विकी को लेकर के। लव मैरिजेस में ये रहता ही रहता है, मोस्टली रहता है, मैं नहीं कह रहा सब में रहता है। लव मैरिजेस में सब एक दूसरे को चाहें ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं होता। वो चीज बहुत क्लियरली यहाँ पर भी आपकी आपकी इन चीजों के अंदर भी दिखती हैं, आपके रिश्ते में भी दिखती हैं कि शायद सारे घर वाले प्यार ना कर पाए बहू से जो कि टीवी पे आती है या बाहर दिखती है, बट आप विकी को यहां तक लेकर के आई, ये आपने विकी को रिटर्न फेवर दिया है। बाकी ये विकी का इन्वेस्टमेंट कहना, विकी का पैसा, गाड़ी, बंगला, शोहरत, इज्जत, टाइम सब दे दिया, और क्या चाहिए। वो जो मुंह बना बना करके विकी आपके लिए दिखा रहा था, I can understand that it is very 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 hurtful and मतलब बहुत बुरा लगता है एक कामयाब इंसान को ये सब कुछ देख करके, एक, एक सेलिब्रिटी को ये देख करके, किसी भी आम लड़की को भी ये देख करके अपने लिए बहुत बुरा लगेगा कि मेरे बारे में इतना गंदा गंदा मेरा पति बोल रहा है। बट आपने फिर भी कवर अप करके बोला कि वो दिल से नहीं बोल रहा है, बट दिख थोड़ा सा नेगेटिव रहा था। बट विकी की journey को भी इतना नेगेटिव नहीं दिखाना चाहिए था बिग बॉस को, because he is a mastermind.
दोस्तों आप बिग बॉस के इस सीजन में किसे विनर बनते देखना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और ऐसे अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।